Kahani Kursi Ki आप देख रहे हैं, बात बिहार की करेंगे। नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में इस वक्त प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनना चाहते हैं या नहीं बनना चाहते हैं अलग बात है, लेकिन लोग उनके लिए दुआएं जरूर पढ़ने लगे। ये तस्वीर आप देखिए, ये दरगाह की तस्वीर जहां चादर चढ़ाने के लिए पहुंचे थे प्रधान नीतीश कुमार, और उनके सामने जब वो खुद दुआ कर रहे थे, चादर चढ़ा रहे थे, तो बगल में जो मौलवी साहब थे उन्होंने दुआ पढ़ दी और कहा कि जिस तरीके से बिहार की खिदमत करने का मौका इनको मिला है 18 साल तक, ऐसे ही देश की खिदमत करने का मौका इनको मिले। और उस वक्त इनके साथ बिहार के एक मंत्री भी थे, विजय चौधरी भी थे। और आप देखिए वो सारी तस्वीरें, नीतीश कुमार जी भी दुआ पढ़ रहे हैं और जो बगल में मौलवी उन्होंने दुआ पढ़ दी कि ये प्रधानमंत्री बन जाएं किसी तरीके से। सबने कहा आमीन, यानी सबने जो है उसमें अपनी दुआ, अपनी आवाज़ भी जो है वो जोड़ दी है। अब इसको लेकर के खूब रिएक्शन आ रहे हैं, बीजेपी भी इस पर रिएक्ट कर रही है। ये सवाल अरविंद केजरीवाल से भी पूछा गया कि भाई आपके अलायंस में जो है लोग अपनी अपनी दावेदारी पेश करना चाह रहे हैं प्रधानमंत्री पद के चेहरे के तौर पर, इसमें नीतीश कुमार भी शामिल हैं। तो पहले मैं आपको अरविंद केजरीवाल का रिएक्शन दिखाता हूं, फिर देखेंगे कि इस पर बीजेपी किस तरीके से बात कर रही है।
देखिए, हमारा तो हमेशा एक ही स्टैंड रहता है कि हमें ऐसी व्यवस्था तैयार करनी है कि इस देश के 140 करोड़ लोग एक एक आदमी फील करे कि वो प्रधानमंत्री है। हमें लोगों को एम्पावर करना है, हमें किसी एक व्यक्ति को एम्पावर नहीं करना है।
तो केजरीवाल साहब ने एक सेंटेंस में पानी फेर दिया सारी कोशिश में जो भी बिहार से हुई थी। नीतीश कुमार ये सब कुछ, अब ठीक है, हम ये तो नहीं कह सकते कि नीतीश कुमार ने कह करके दुआ पढ़वाई आपके, लेकिन आपके लिए आपके सामने जो है वो सब कुछ हुआ है, सब हुआ है।
हाँ।
और उनकी पार्टी भी कह रही है, आरजेडी भी कह रही है बड़ा अच्छा है प्रधानमंत्री। आरजेडी का रिएक्शन ज्यादा इस पर महत्वपूर्ण है, वो भी कह रही है कि नहीं बहुत बढ़िया होगा नीतीश कुमार अगर आगे आ जाते हैं तो। कैसे देख रहे हैं इसको?
नहीं, मुझे तो ये लगता है, आप कह रहे हैं आरजेडी कह रही है अच्छा होगा, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि लालू जी ने तो कहीं नहीं ये दुआ के लिए विशेष प्रबंध किया था, क्योंकि भाई यही तो है ना, अगर वो वो तो स्वाभाविक क्या होता, स्वाभाविक ये होता कि जिस राज्य के मुख्यमंत्री आए हुए हैं, आप कहते कि आप इस राज्य को और आगे बरसों बरस ले जाएं, आप उसी राज्य में है ना, वो मौलवी साहब भी तो उसी राज्य में होंगे। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि ये वही वाला एक फॉर्मूला है जिसको लालू जी ने आगे बढ़ाया था। अब नीतीश जी का सोचिए, आप कह रहे हैं कि वो मन ही मन, अरे भाई वो चाह ही रहे थे, वो तो कह ही रहे थे कि हम हेलीकॉप्टर लेंगे और पूरे देश में घूमेंगे। अच्छा देखिए, अभी ऐसे ही दोनों जुड़ते नहीं हैं, लेकिन नीतीश जी और कैलाश विजयवर्गीय जी का बयान मुझे लगता है कि अगल बगल सुनाना चाहिए। उन्होंने कहा हेलीकॉप्टर लेके पूरे देश में घूमेंगे, कैलाश जी कह रहे थे कि हम तो एक दिन में आठ सभा करेंगे, पांच हेलीकॉप्टर से तीन सड़क से। एक को विधानसभा सिर्फ रख दिया है, दूसरा जो प्रधानमंत्री पद की दावेदारी कर रहे थे उनका हाल सिर्फ ये है कि पूरी सरकार क्या, कहां, कैसे, कब हो रहा है ये पूछ, हर बार जब उनके पास सवाल होता तो बगल के किसी व्यक्ति से उनको पूछना पड़ जाता है।
हम्म।
तो ये तो लालू जी का मौलवी लग रहा है मुझे।
हाँ, इस बार भी बगल में से ही दवा दुआ पड़ी गई है।
ये ये लग रहा है मुझे, ऐसा मेरे मन में है। विजय जी चूंकि ज़्यादा बता सकते हैं अंदर की बात।
नहीं, जैसे सौरभ ने जिस तरह से डिस्क्राइब किया, मुझे लगा आप नीतीश जी के जख्मों को कुरेद रहे हैं कि वो पोस्टर पे उनकी फोटो भी बराबर नहीं लग पाती है।
भाई हुआ ना ये भाई, बिहार में जब नीतीश जब नीतीश जी ने पहली बैठक कराई थी, नीतीश जी हीरो थे उस बैठक के, उसके बाद बेंगलोर में बैठक हुई, देखिए क्या हुआ उनके साथ।
ये सच नहीं, सब सच है। जख्म कुरेदने जख्म कुरेदने का मतलब ये होता है कि आदमी वो समझ रहा होता है जो आप बात कह रहे हैं, तो आप कि वो भी ये मान रहे हैं कि भाई मैं बनने वाला था, मैंने ये सारी चीज़ इनिशिएट की, फिर सब कुछ हुआ, आज उनका नाम भी नहीं है। और कई सर्वे आप करवा लेते हो, मतलब आपके सब मित्र करवाते हैं, उसमें वो दो परसेंट पे पहुंचा देते हैं, वो सब बातें हो रही है। और आरजेडी तो चाहती है कि वो प्रधानमंत्री पद पर जाए ना जाए, कम से कम ये उनकी इच्छा में वो लगे कि वो जाना चाहते हैं तो कम से कम वो मुख्यमंत्री पद छोड़े और तेजस्वी जी वहाँ पर आए। तो आरजेडी को तो इंतजार है उस बात का, पहली बात।
वो जानती है प्रधानमंत्री बनना नहीं है।
हाँ, अब बनना है कि नहीं बनना, आप ये तो वो वो तो ये चाहते हैं, उनका स्टैंड है कि भाई ये खाली हो जाए कुर्सी, कि तेजस्वी को बन जाए। दूसरी बात, पॉलिटिकल मायने की बात मैं कर रहा हूँ, एक थोड़ी सी अलग बात इससे। चादर चढ़ाना मजार पर और वो सब चल रहा है और दुआ मांगना वो भी ठीक है, नेचुरल है, लेकिन यदि इसको आप पब्लिसाइज कर रहे हैं तो मैं फिर से बात कर रहा हूँ कि ये हिंदुस्तान का पॉलिटिकल पैराडाइम बदल गया है। ये यदि आप चादर चढ़ाकर दुआ मांगकर और इसको दिखा रहे हैं और समझ रहे हैं कि माइनॉरिटी वोट को आप ले लेंगे माइनॉरिटी अपीजमेंट से या जो भी रास्ते से, तो वो फिर आप गलती कर रहे हैं। 2014 के बाद हिंदुस्तान का पूरा पॉलिटिकल पैराडाइम बदल गया। अब आप माइनॉरिटी अपीजमेंट के साथ चुनाव नहीं जीत सकते। या तो आप सबके साथ चले या किसी के साथ नहीं, सबके बराबरी के साथ काम करें। लेकिन चादर चढ़ाकर आप ये बता रहे हो कि हम आपके साथ हैं, वो आपको फायदा नहीं, वो वक्त बदल गया।
हम्म। तो नीतीश जी तो लेकिन ये काम करते आए ना भाई, वो बीजेपी के साथ रहकर, आरजेडी के साथ रहकर भी नीतीश जी तो नीतीश जी रहे।
नहीं नहीं, नीतीश जी रहे तो वो नीतीश जी रहेंगे ना, प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे। फिर मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल पैराडाइम बदल गया है, हिंदुस्तान का पूरा का पूरा राजनीतिक चरित्र बदल गया।
हम्म।
अब आप ये अपीजमेंट के साथ कि 15 परसेंट वोट मुझे ये मिल जाएंगे और 25 परसेंट वो मिल जाएंगे, वो चलने वाला नहीं है।
अच्छा, इस पर गिरिराज सिंह जो केंद्रीय मंत्री हैं, उनका भी एक, उनकी प्रतिक्रिया भी है। और गिरिराज सिंह भी जो बात आपने कही ना कि सबसे कुछ होने वाला नहीं है, वो थोड़ा और इसको तीखे शब्दों में कह रहे हैं। और ये भी कह रहे हैं कि हीरो से जीरो कैसे बना जाता है, ये nitish kumar को देखिए।
देखिए, नीतीश बाबू व्याकुल भारत हैं और दरगाह पर क्या, खानकाह में क्या, वो हज करने भी चले जाएं तो प्राइम मिनिस्टर का पद खाली नहीं है। और आखिर खाली भी क्यों रहे? जो व्यक्ति 18 साल 19 साल मुख्यमंत्री रहे और उसका कद हीरो से जीरो हो जाए, तो जो अपने पैर पे 18 साल में खड़ा नहीं मुख्यमंत्री जी हुए, वो मुख्यमंत्री जी को पूरे देश में ममता क्यों मानेगी, समता क्यों मानेगी, दूसरा क्यों मानेगा? तो ये इनके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है। लालू जी ने मांस बनाने के लिए सिखा रहे हैं राहुल को और बारात सजने के लिए कह रहे हैं। तो आप तो जानते हैं लालू जी को कि हंसते हंसते वो सब कुछ कह देते हैं। तो लालू जी ही उनके बड़े भाई, उनके सबसे बड़े लगड़ी मारक हैं।
देखिए, गिरिराज सिंह ये बात कह रहे हैं तो आप कहेंगे चलिए बीजेपी के नेता तो यही कहेंगे, वो भी गिरिराज सिंह जी तो बिहार से ही हैं तो वो काहे कोई कोई अच्छे शब्द निकालेंगे। लेकिन उनकी बातों में कुछ तो सच्चाई है। जब वो ये कहते हैं कि 18 साल का मुख्यमंत्री आज जो कद होना चाहिए था देश की राजनीति के अंदर, वो नीतीश कुमार का है क्या?
वो नहीं
नीतीश कुमार को जितने उन्होंने नाम लिए, ममता बनर्जी, राहुल, बाकी लोग, क्या उस नजर से देखते हैं? वो सीनियॉरिटी, वैसी सीनियॉरिटी का दर्जा जो है क्या नीतीश कुमार को मिलता है? और दूसरा जो भी जो माइनॉरिटी अपीजमेंट वाली बात विजय जी ने कही, उसको उन्होंने और दो कदम आगे जाकर के कहा कि भाई हज भी कर लीजिए तो भी कुछ नहीं मिलने जाना है आपको।
आज भी चल रहा
पहले तो ये बात जो वो कह रहे हैं कि 18 साल का सीएम हीरो से जीरो होता, देखिए।
देखिए, ये बहुत बड़ी बात है और गिरिराज सिंह कह रहे हैं, राजनीतिक विरोधी हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनका अंदाज है। लेकिन अगर ध्यान से देखिए तो मुझे अजीत पवार का जो बॉम्बे एजुकेशनल ट्रस्ट में उन्होंने भाषण दिया था, वो भाषण याद आता है जो उन्होंने शरद पवार के संदर्भ में कहा था कि देखिए ममता जी को देखिए, केसीआर को देखिए, क्या ये सच नहीं है कि नीतीश कुमार अपने बूते सरकार बनाने की स्थिति में नहीं आए? क्या ये सच नहीं है कि पहले नंबर की पार्टी से तीसरे नंबर की पार्टी बन गए? आज स्थिति ये है कि उनको खुद नहीं पता है कि उनके पास कितने सांसद विधायक सचमुच बचे हुए हैं अगर सरकार चली जाए तो। और एक चीज मैं कहूंगा, अब मैं अवधि में कह देता हूं, मुझे लगता है लालू जी के घर में ये भोजपुरी में चर्चा होती होगी कि भैया जीव छोड़े नीतीश कुमार, अब बिहार के जीव छोड़ दें, क्योंकि कोई नेता जिसके राज्य में सुशासन कहा जाता था, अभी उस दलित महिला के साथ क्या हुआ, जिसके यहाँ खुलेआम उसकी जो सहयोगी पार्टी है उसके दो नेता आपस में झगड़ रहे हैं, जातीय गंध एक तरह से कर रहे हैं, एक दूसरे पर जिस तरह से गोलियां चल रही हैं, जिस तरह से जो वहां परीक्षार्थी आते हैं उनके ऊपर लाठीचार्ज होता है। तो मुझे लगता है कि नीतीश कुमार ने अपने आप का जितना क्षरण किया है वो भारतीय राजनीति की एक केस स्टडी है, प्रबंधन के विद्यार्थियों को पढ़ाई जानी चाहिए कि क्या-क्या गलती न करें।
हम्म, हम्म। अब इसमें आपने जो जो एक उदाहरण आपने दिया कि इनके नेता आपस में जो लड़ रहे हैं, मनोज झा ने जो ठाकुरों के बबीता के जरिए ठाकुर के लिए कहा और उन्होंने ये भी उसमें क्लैरिफाई किया कि भाई मैं ये प्रतीक स्वरूप कह रहा हूं, फिर भी उस पर विवाद हुआ। कोई कह रहा है आरजेडी का ही नेता हम जबान खींच लेंगे, बीजेपी का नेता कह रहा है हम पटक के मार देते, सब बातें हुई। तो इस पर लालू यादव से पूछ लिया गया कि भाई क्या कहना है आपको, आपकी पार्टी का विधायक जो है आनंद मोहन का बेटे जो है चेतन आनंद, वो कह रहे हैं कि ऐसी बात करें तो जुबान खींच ली जानी चाहिए। तो इस पर जवाब सुनिए आप लालू यादव का ठेठ उनके अंदाज में।
इंटरेस्टिंग है।
मनोज झा जी विद्वान आदमी है, सही बात वो बोले हैं। कोई ठाकुर कोई राजपूतों के खिलाफ उन्होंने नहीं कहा है। जो सज्जन रिएक्शन दे रहे हैं वो अपने कास्ट में कास्टिज्म के लिए वो प्रसिद्ध आदमी है, उनको परहेज करना चाहिए सब बात बोलने से।
देखिए, लालू यादव ने खुलकर मनोज झा का मनोज झा का समर्थन किया, कहा वो विद्वान व्यक्ति हैं। अब बिहार में जहां मतलब इतनी जाति जाति की बात होती हो, जहां इतनी राजनीति जाति को लेकर के होती हो, लेकिन वो खड़े हैं। अब मनोज झा को केवल मनोज, अब ये मत सोचिए राज्यसभा के सांसद मनोज जी के आगे झा भी लगा हुआ है, तो ला, लालू यादव का फिर भी उनकी तरफदारी खुले मन से करना ये जो है बड़ी बात है।
एक एक लाइन सिर्फ बोल दूं तो मनोज झा ने लालू यादव को क्यों नहीं कहा कि ठाकुर लालू यादव? अगर वो एक मानसिकता है, अगर सामंती व्यवस्था है, तो सबसे बड़ा ठाकुर कौन है बिहार का? फिर सबसे बड़ा ठाकुर तो लालू यादव है ना। खुद ही जातीय द्वेष फैलाते हैं, खुद ही लड़वाते हैं, और जब वो लड़ाई नुकसान की तरफ चली जाती है तो आके ज्ञान देने लगते हैं। राजनीति में नेता, और मुझे तो बड़ा आश्चर्य होता है कि कोई भी नेता जातीय खाई को बड़ा करने के आधार पर ऐसे बात करेगा, राजनीति करेगा, और उसके बाद कहेगा नहीं नहीं हम तो सेकुलर पॉलिटिशियन है। मुझे लगता है कि अगर वहां वो कहते कि लालू प्रसाद यादव भी एक ठाकुर हैं, राहुल गांधी भी एक ठाकुर हैं, तब उनकी बात समझ में आती, वरना आप जाति द्वेष कर रहे हैं, आप जानबूझ के उस व्यवस्था पर हमला करने की कोशिश करते हैं जो आपको लगता है कि सामंतवादी, आपको लगता है कि आपकी राजनीति को सूट नहीं करती।
समीर जी,
हर्षवर्धन जी जो कह, ने जो कहा मैं वो ही कहने वाला था, मतलब लालू प्रसाद को लेके। अब लालू प्रसाद यादव वहाँ की जातिवाद की रा, राजनीति में फंस चुके हैं बेसिकली। अब ब्राह्मण बनाम ठाकुर का ये चला हुआ है। भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से मुझे ऐसा लग रहा है कि अब इस मामले को जरूर बिहार के अंदर तोल देगी और राहुल लालू प्रसाद के लिए बड़ा मुश्किल होगा तेजस्वी के लिए कि अब अपने पार्टी के झा का समर्थन करें कि ठाकुरों को समझाए। तो ये मुझे लग रहा है कि इनके बीच में लड़ाई चलती रहेगी फिलहाल तो।
नहीं, लेकिन अब देखिए सारी बातें हो गई, लेकिन आप फिर से जाइए कि मनोज झा कह क्या रहे थे, उसमें कुछ आपत्तिजनक है क्या?
बिल्कुल, उन्होंने पहले बोल दिया था, उन्होंने कह
नहीं, उन्होंने तो इस बात
भाई उस पर वो
दिया था।
का जिक्र किया,
पहले ही अपने
बिल्कुल
लेकिन मुझे लेकिन मुझे संदर्भ बताइए ना कि महिला आरक्षण बिल पे ये,
पहले ही कैविएट लगा चुके थे कि मैं क्यों, ओबीसी का संदर्भ है ना।
वो ओबीसी के संदर्भ में बोल रहे थे।
हाँ, लेकिन ओबीसी के संदर्भ में आप कुछ लाते ना, वो जो आपने कहा वो किसी को व्यवस्था में दबाया गया है, ओबीसी तो उस संदर्भ में कहीं टिकते ही नहीं, और
नहीं वो
विजय जी,
बिहार के संदर्भ में तो कतई नहीं।
नहीं वो उसी संदर्भ में कह रहे हैं मनोज झा, मतलब उनका ठाकुर, मुझे नहीं लगता कि वो ठाकुर, क्योंकि उन्होंने खुद ने पहले भी सफाई दी कविता पढ़ने से पहले भी कि ठाकुर की बात नहीं, और लालू यादव की बात नहीं क्यों, लेकिन उन्होंने खुद ने कहा कि भाई मैं भी ठाकुर हूँ, मतलब वो व्यवस्था और सोच की बात पर कर रहे हैं तो उसका जिक्र कर रहे हैं, और ओबीसी के रेफरेंस में वो इस तरह से बात कर रहे हैं। अब ये तो फिर वही बहस होगी कि ओबीसी यदि ऑप्रेस क्लास नहीं है तो उसके रिजर्वेशन पर क्या होगा, वो तो एक अलग डिबेट है।
हम्म
लेकिन उनका पर्पज ये था कि भाई ऑप्रेस जो लोग हैं वो हमारी सामंती सोच की वजह से हैं।
हम्म
लेकिन ये ठीक बात है कि लालू जी पर भी इस बात की चर्चा की जा सकती है। और फिर लालू जी क्यों, देश के बहुत सारे लोग हैं जिन पर सामंती सोच को लेकर चर्चा की जा सकती है, कहाँ और कोई भी चीज निकाल के ले आता है, किसी रेफरेंस में लेकर आ जाता है,
अरे देखिए, राजनीति में तो आदमी कहां कहां दूर दूर की कौड़ी निकाल के लाता है, क्या क्या नहीं सोचता है। क्या ये क्या क्या ये कोई पॉसिबिलिटी है कि आनंद मोहन, चेतन आनंद ये लोग जो बात कह रहे हैं वही है सब इन्हीं के ना आरजेडी,
इन्हीं के लोग हैं।
उन्हीं के लोग हैं।
ये क्या कहलवाया तो नहीं जा रहा है?
नहीं, अब हर बात में ये सोचना, क्योंकि लालू जी ने एक और बात की जो हमने इसमें नहीं की, उन्होंने कहा कि वो अपनी अकल और शक्ल तो देखें, आनंद मोहन के लिए उन्होंने कहा है। तो आनंद मोहन के लिए लालू जी ये बात कह रहे हैं, तो इसके भी फिर बहुत सारे पॉलिटिकल रेफरेंस होंगे, पॉलिटिकल मैसेज होंगे कि क्या वो आनंद मोहन और चेतन आनंद जो उनका बेटा है वो उनका एमएलए है आरजेडी का, जिस पर
एमएलए
नहीं नहीं, आनंद मोहन को सरकार ने मतलब उसको कहे
उन्होंने
बिल्कुल जेल मैनुअल
छूट छूट
कि अपनी पूरी छवि को दांव लगाकर उनको बाहर
में चेंज करके छुड़वाया है, नहीं छुड़वाया है
छूट जे,
निकाला। अभी सुप्रीम कोर्ट में
बिल्कुल ठाकुर वोट
जेल से
मामला चल रहा है जी
के लिए,
जेल से छुड़वाया, जेल से
कृष्णैया वाला,
बिल्कुल।
छुड़वाया है।
तो इसलिए वो इतना आसान नहीं। लालू जी के वो बहुत ट्रस्टेड हैं। एक समय में लालू जी की राजनीति के खिलाफ आनंद मोहन ने सब कुछ किया, बिहार की पूरी लड़ाई ही भूमिहार ठाकुर और जिसको दूसरी जातियां कहते हो तो सारी लड़ाई वही लड़ी, और आज इस समय उन्हीं के साथ हैं।
सारी लड़ाई, सारी लड़ाई।
तो ये इतना आसान सा मसला नहीं है। और लालू जी बहुत परेशान है। मैं फिर से कह रहा हूं, लालू प्रसाद यादव के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण है। जातीय जनगणना के जरिए जो वो दांव खेल रहे थे वो फेल हो चुका है, बिहार में सफल नहीं रहा।
कैसे? कैसे?
अगर सफल होता तो अब तक जातीय जनगणना के आंकड़े भी होते, वो बता रहे होते कि कैसे सारी जातियां हमारे साथ हैं, वो बताने का साहस नहीं। मैं तो कह रहा हूं जिस दिन आएगा फिर हम बहस करेंगे।
चलें, तो ये तो आगे देखने वाली बात होगी जो अभी त्रिपाठी जी ने कहा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।